आप देख रहें धर्म देश्ट पत्रिका का यूट्यूब चैनल दस्तक मीडिया बाबा की अनंत कथाओं में मैं बाबा के सुच्वरूप धरने के बाद की एक कहानी आपको सुना रहा हूँ बात 1990 की है जब केंद्रिय खाद नियंतरक के पत पर सदानंद जी ब्राजमान हुए सदानंद आये सबसर थे हलद्वानी के वोश्टिंग के दोरान उन्हें कैची धाम से एक बाद ने करना हुआ सोचा चले दरसन कर लें लेकिन मन में वो सेनी साही बाबा को मानते थे अब एक द्वंध हुआ क्या भाई चली अब मैं तो बाबा का भगत हूँ सेनी बाबा का भगत हूँ तो हनुमान बाबा के कहा लेकिन फिर उन्हें चलो दरसन करने में क्या हो रही है दरसन कर लेते है सदानम्द जी उनके दरसन के लिए कैची धाम में गए जब उन्हें बाबा के हनुमान बाबा के दरसन किये हनुमान बाबा की बड़ी मूर्ती है उस समय उन्हें ये आभास हुआ कि यहां साच्छात बाबा बैठे हुए है लेकिन जब नुग करूरी बाबा दिखाई पड़ते दूसरे ही पल उन्हें स्रेडी बाबा के दरसन होते यह थोड़ी देट चला उन्हें अपने आखों को मसला कि क्या पता कि हनुमान बाबा है, नुग करूरी बाबा है, सेरी बाबा है कुछ उनकी समझ में नहीं आ रहा था कभी बाबा सेरी के दरसन होते कभी नुग करूरी बाबा के दरसन होते उन्हें ऐसा लगा कि यह दोनों सक्तियां एक ही है वो महां से चले गई लेकिन मन में ये रहा कि ऐसा क्यों हुआ वो थोड़े दिन के बाद फिर वहां पहुँचे और हनुमन बाबा के सामने बैठ गए आखे बंद की और कहा कि सक्तियां यदि एक हैं तो हमें एक रूप में दिखाई पड़ी है उननों देखा कि साई बाबा और निव क्रोरी बाबा दोनों सक्तियां हनुमन जी के उसी मंदिर में उसी प्रांगड में सामने ब्राजमान है साच्छात उनको दर्सन हुए तब उन्होंने माला कि सूच मरूप में होते हुए भी ये सक्तियां इसुर के सुरूप है मित्रो ये कहनी कैसी लगी आपको अच्छी लगी हो तो लाइक कीजिए शेयर कीजिए यदे आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हो तो सब्सक्राइब कीजिए जय है